Life cycle of silkworm. हमने ये देखा कि जो silkworm है ये एक ऐसा इंसेक्ट है जो लेपिडोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करता है। इसके अंदर एक पेयर ऑफ सिल्क ग्लैंड है जिससे सिल्क की प्रोडक्शन होती है। उसके बाद जो सिल्क प्रोड्यूस होता है इनिशियली ये लिक्विड फॉर्म के अंदर होता है, लेकिन as soon as is come out of the body of silkworm it solidifies. अब अगर हम इसके लाइफ साइकिल की बात करें तो इसके लाइफ साइकिल के अंदर जो मुख्तलिफ स्टेजेस हैं उसमें इसकी एग प्रोडक्शन होती है, उसके बाद इसके अंदर लार्वल फॉर्मेशन होती है, उसके बाद फिर इससे प्यूपी, और प्यूपी जो है वो बाद में कॉकून प्रोडक्शन करता है और अल्टीमेटली इस काकून में से एक अडल्ट मॉथ निकलता है। अब इसके लाइफ साइकिल की अगर हम डिटेल देखें तो इसके अंदर जैसे ही जो फीमेल है वो काकून में से बाहर निकलती है तो इनके अंदर मेटिंग का, कॉपुलेशन का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट होता है। आमतौर पर जो फीमेल है, female rest on the cocoon, spreading out her feeble wings and immediately began to send pheromones from the abdominal projection. यानी इसका जो एब्डोमेन है वहां से खास किस्म के केमिकल्स प्रोड्यूस होते हैं जिनको फेरोमोन्स कहते हैं। ये फेरोमोन्स मेल जो इंसेक्ट है उसको अट्रैक्ट करते हैं। उसके बाद जब मेल अट्रैक्ट होता है तो वो फीमेल के पास आता है, इनके अंदर मेटिंग का प्रोसेस स्टार्ट होता है और ये जो फेरोमोन्स हैं इसकी मदद से मेल फीमेल को रिकॉग्नाइज करता है। आमतौर पर इनके अंदर जो मेटिंग का प्रोसेस है ये 12 से 24 घंटे तक जारी रहता है। उसके बाद इस ड्यूरेशन के अंदर जो फीमेल है वो कंप्लीटली इंसेमिनेटेड हो जाती है, यानी जो मेल है वो अपने जो स्पर्म्स हैं वो फीमेल की बॉडी के अंदर इंजेक्ट करता है। उसके बाद जो फीमेल है वो एग ले करती है और एक फीमेल तकरीबन 150 से 300 तक एग्स ले करती है। इसके अंदर तकरीबन 1 से 2 दिन लगते हैं और एक फीमेल तकरीबन कुछ स्पीशीज के अंदर इसकी जो प्रोडक्शन है वो 1000 तक भी हो सकती है। यानी आमतौर पर एक फीमेल 150 से 300 एग ले करती है, लेकिन इनका नंबर इंक्रीज भी हो सकता है बहुत सारी स्पीशीज के अंदर और ये 1000 तक भी हो सकता है। अब फीमेल के अंदर जब मेटिंग का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है, उसके बाद एग प्रोडक्शन हो जाती है। अब इस एग के अंदर से लार्वल फॉर्मेशन बनती है।
इनके अंदर तकरीबन फाइव इंस्टार्स हैं। अगर इस स्लाइड के अंदर देखें तो एग्स, एग के बाद फर्स्ट इंस्टार, उसके बाद second instar, third instar, fourth instar और उसके बाद फिफ्थ इंस्टार। आमतौर पर जो पहली स्टेजेस हैं यानी first, second, third and fourth instar, इस स्टेज तक ये जो इंसेक्ट है ये बहुत कम पत्ते खाता है, लेकिन ये जो इसकी लास्ट स्टेज है जिसको फिफ्थ इंस्टार कहते हैं, ये वोरेशियस फीडर्स हैं, ये बहुत ज्यादा पत्ते खाते हैं। ये वो स्टेज है जिसमें ये मैक्सिमम कंजम्पशन करते हैं और अपना वेट मैक्सिमम इंक्रीज करते हैं। उसके बाद ये नेक्स्ट स्टेज के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं और ये अपनी बॉडी के गिर्द सिल्क प्रोड्यूस करना शुरू कर देते हैं और आहिस्ता आहिस्ता इनकी बॉडी के गिर्द एक काकून फॉर्मेशन हो जाती है। अगर हम इस स्लाइड के अंदर देखें तो इस स्लाइड के अंदर जो मुख्तलिफ इसके इंस्टार्स हैं और उसके अंदर जो डिफरेंट टाइम लगता है और इनके अंदर जो इंपॉर्टेंट करेक्टर्स होते हैं मुख्तलिफ स्टेजेस के अंदर, उनके बारे में बताया गया है। यहां पे अगर हम देखें तो जो एग्स हैं, एग्स की हैचिंग का जो पीरियड है वो 9 से 12 दिन हो सकता है। आमतौर पर इनको एक खास इन्वायरमेंट के अंदर रखा जाता है, तकरीबन 28 डिग्री के ऊपर इनको रखा जाता है। उसके बाद जो फर्स्ट इंस्टार है इसका दौरानिया 3 से 4 दिन होता है, सेकंड इंस्टार 2 से 3 दिन, इसी तरीके से जो थर्ड इंस्टार है इसका दौरानिया 3 से 4 दिन होता है, फोर्थ इंस्टार 5 से 6 दिन और जो फिफ्थ इंस्टार है ये 7 टू 8 डेज का होता है। उसके बाद ये जो लास्ट जो स्टेज है इसकी, जो फिफ्थ इंस्टार है, इसके बारे में हमने कहा कि ये वोरेशियस है। तकरीबन एक जो लार्वी है वो 90 ग्राम प्लांट्स मैटर को खा सकता है। उसके बाद अगर हम नेक्स्ट स्टेज देखें तो प्री प्यूपी और प्यूपी स्टेज है, ये 4 से 7 डेज का हो सकता है प्री प्यूपा स्टेज, और जो प्यूपा स्टेज है ये 10 से 12 दिन तक हो सकती है। उसके बाद जो अडल्ट है, अडल्ट 2 से 3 दिन तक जिंदा रहता है। आमतौर पर जब ये काकून बना लेते हैं तो काकून बनाने के बाद जो फीमेल है, जो काकून के अंदर इंसेक्ट होता है, वो एक खास किस्म का मटेरियल पैदा करता है, एक एल्कलाइन सोल्यूशन या सिक्रीशन पैदा करता है, जिसकी मदद से ये अपनी काकून के अंदर एक सुराख बनाता है और सुराख बनाने के बाद उस सुराख में से ये बाहर आ जाता है।
उसके बाद बाहर आने के बाद इनके अंदर मेटिंग का प्रोसेस स्टार्ट होता है। आमतौर पर मेटिंग के फौरन बाद जो मेल है उसकी डेथ हो जाती है और फीमेल जब कॉपुलेशन हो जाती है, उसकी इंसेमिनेशन हो जाती है, तो वो एग की प्रोडक्शन स्टार्ट करता है और उसके बाद ये जो एग है इसकी डेवलपमेंट का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट होता है। तो हमने देखा कि इनके अंदर मेटिंग के बाद फीमेल एग ले करती है, फिर फीमेल के जो एग है उससे लार्वल फॉर्मेशन बनती है। इनके अंदर डिफरेंट लार्वल स्टेजेस आती हैं, फाइव लार्वल स्टेजेस हैं। जो पहली लार्वल स्टेजेस हैं वो बहुत कम खुराक का इस्तेमाल करती हैं, जबकि जो फिफ्थ इंस्टार है उसके अंदर जो खुराक की कंजम्पशन है वो काफी ज्यादा होती है और एक जो लार्वी है वो तकरीबन 90 ग्राम प्लांट मैटर फीड कर सकता है। उसके बाद प्रीप्यूपी और प्यूपी स्टेज आती है और उसके बाद जो लार्वी है वो अपने गिर्द, जो प्यूपी है वो अपने गिर्द एक काकून बनाना शुरू कर देता है और जब ये काकून फॉर्मेशन कंप्लीट हो जाती है तो इससे अल्कलाइन सिक्रीशन पैदा होती है। अल्कलाइन सिक्रीशन के जरिए ये काकून के अंदर एक सुराख बनाते हैं और उस सुराख के जरिए काकून में से बाहर आ जाते हैं। उसके बाद जो फिफ्थ इंस्टार है, फिफ्थ इंस्टार अपने जो नेक रीजन है उसकी क्विक मूवमेंट्स करता है। आमतौर पर यह देखा गया है कि इनका जो रेट है मूवमेंट का वो 65 मूवमेंट्स पर मिनट करता है। ये इस वजह से करता है ताकि ये जो सिल्क है उसकी प्रोडक्शन कर सके। तो ये देखने में आया है कि जो फिफ्थ इंस्टार है ये अपने नेक की क्विक मूवमेंट्स करता है और ये 65 मूवमेंट्स पर मिनट हो सकती हैं। इन्हीं के जरिए ये सिल्क अपने गिर्द लपेटता है और अल्टीमेटली एक काकून की फॉर्म के अंदर इसका सिल्क हमें वाज़े तौर पर दिखाई देता है।